इन महा मिलावटी लोगों को समझी नहीं आ रहा है कि अब बचा हुआ चुनाव बचाने के लिए कौन सा खेल खेला जाए मोदी को गाली देने के लिए इन्होंने जो जो जूट गड़े थे वो तो सारे हवा हो चुके हैं अब आप देखिए बेहन जी खुले आम कॉंग्रेस की आलोचना करती हैं नामदार की आलोचना करती हैं उनकी नीतियों की आलोचना करती हैं कॉंग्रेस को कोश्ती हैं लेकिन दूसरी तरफ बेहन जी के साथ गड़बंदन करने वाले लोग अपने नीजी स्वार्थ के लिए समाजवादी पार्टी पूरी तरह कॉंग्रेस के मुद्दे पर चूप है भाई और बहनों वोट काटना समाज तोड़ना बेश बांटना कैबिनेट का अध्यादिस फ़ाड़ना यही कॉंग्रेस की पहचान बन गया है साथियों चौथे दोर के मद्दान के बाड़ और जो बाते निकल कर सामने आ रही हैं वो गौर करने लाइक है कल सक कॉंग्रेस के नामदार कहते थे कि वो मूदी मूदी के प्रभाव को और मूदी के औरा को इस औरा से डरते हैं अब वो खुड़ कर कहने लगे हैं कि वो मूदी से तब तक नहीं चीच सकते जब तक मूदी की मेहनत, मूदी की इमेंदारी और मूदी की भारत भक्ती पर दाग नहीं लगा सकते उत्तर पदेश के साथियों अब आपको समझ आ रहा होगा के पिछले तीन साल, तीन साल से जो जूट पर जूट बोला जा रहा है रोज नए जूट गड़े जाते हैं, रोज मूदी पर किचड उछाला जाता है उसका मकसद क्या है? एक जूट का पुलिंदा बना दिया, उसको राफिल नाम दे दिया और जूट बोलते गए, जहां गए, जितना जोर से बोल सके मूदी की छबी खराब करना मुझे पानी पी पी कर गालिया देने के बाद जब ये लोग मुझे तक नहीं पहुँच पाए तो अब मेरी छबी को कुचलना चाहते है नामदार कान खोल करके सुन लो ये मूदी सोने की चमच लेके पैदा नहीं हुआ है ये मूदी राज परिवार में पैदा नहीं हुआ है ये मूदी भारत मा की दूल फाग फाग करके बड़ा हुआ है ये मूदी पाँच दसक तक बिना रुके बिना थुके कभी थके मिना एक निश्ट एक लक्ष शिर पर सिर भारत माता उसके लिए जिये आए उसके लिए तपस्या करता रहा है पाँच पचास इंटर्यू दे करके टीवी स्क्रीन पर आ करके गालिया दे करके पचास साल की मूदी की तपस्या को तुम धूल में नहीं मिला सकते आपके पिताजी को आपके राग दिरबारियों ने मिस्टर क्लीन बना दिया था गाजे बाजे के साथ मिस्टर क्लीन मिस्टर क्लीन चला था लेकिन देखते ही देखते ब्रश्चाचारी नंबर बन के रुपे उनका जीवनकाल समापत हो गया नाम्दार यहंकार आपको खा जाएगा यहंकार आपको छोड़ेगा नहीं यह देश गल्टियां माफ परता है यह देश दोखे बाजी को कभी माफ नहीं करता है लेकिन इन लोगों ने बाईो बहनों यह नाम्दार ने कभी सुनानी होगा लेकिन मजबूरन आज मुझे सुनाना पड़ रहा है कभी मुझे डर लगता है कि सुनाते समय कहीं मेरे भीतर कोई अहंकार ना आ जाए लेकिन मैं तो आपके चर्णों में समर्पित हूँ और इसलिए आपकी तरब से आपकी तरब से सुनाना चाहता हूँ न मैं गिरा और न मेरी उमिदों के मिनार गिरे पर कुछ लोग मुझे गिराने में कई बार गिरे झाल आपकी तरब राए झाल झाल